जय हिंद दोस्तों, आपका स्वागत है Pankaj foji group पे। देखिए, आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। आज हम आपके लिए लेके आए हैं 10 GK के ऐसे महत्वपूर्ण मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम लेके आए हैं जो किसी न किसी कॉम्पिटेटिव एग्जाम में, सरकारी नौकरी में आपसे पूछे गए हैं। तो GK का ऐसा होता है कि जितना आप GK पढ़ेंगे उतना आपका मजबूत होगा। तो 10 में से कितने आपके क्वेश्चन सही गए हैं कमेंट्स बॉक्स में लिख के जरूर जाइएगा। तो चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आपके लिए वीडियो हम ऐसे ही बनाते रहेंगे। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने है। पहला क्वेश्चन है आपका, भारत में सबसे पहले तोपखाने का प्रयोग किसने किया था? जी हाँ, चार ऑप्शन आपके सामने हैं। ऑप्शन ए है आपका अलाउद्दीन खिलजी, ऑप्शन बी है तैमूर, ऑप्शन सी है शेरशाह सूरी और ऑप्शन डी है बाबर। जी हाँ, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चार ऑप्शन आपके सामने है, राइट आंसर आपको देना है बच्चे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी बाबर इसका राइट आंसर हो जाएगा। जी हाँ, बाबर इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दो की तरफ। क्वेश्चन नंबर दो है आपके सामने, गुरु गोविंद सिंह द्वारा खालसा पंथ की स्थापना किस वर्ष की गई थी? जी हाँ, खालसा पंथ की स्थापना गुरु गोविंद जी द्वारा कब की गई थी आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं। ऑप्शन नंबर ए है पंद्रह सौ निन्यानवे, ऑप्शन नंबर बी है सोलह सौ निन्यानवे, ऑप्शन नंबर सी है सत्रह सौ सात और ऑप्शन नंबर डी है सोलह सौ सत्तावन। जी हाँ, चार ऑप्शन आपके सामने है, आपको राइट आंसर बताना है इसका। बहुत अच्छा क्वेश्चन है बच्चे। अगर चैनल पर पहली बार आए तो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी सोलह सौ निन्यानवे इसका राइट आंसर हो जाएगा। जी हाँ, ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तीन की तरफ। क्वेश्चन नंबर तीन है आपके सामने, प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था? जी हाँ, प्लासी के युद्ध के समय बंगाल का नवाब कौन था आपको बताना है। चार ऑप्शन आपके सामने है। ऑप्शन नंबर ए है सिराजुद्दौला, ऑप्शन नंबर बी है Mir Jafar, option number C है मीर कासिम और ऑप्शन नंबर डी है इनमें से कोई नहीं। जी हाँ, चार ऑप्शन आपके सामने हैं। राइट आंसर कमेंट्स बॉक्स में लिख के जाएंगे बच्चे। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए सिराजुद्दौला इसका राइट आंसर हो जाएगा। जी हाँ, सिराजुद्दौला राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चार की तरफ। क्वेश्चन नंबर चार है आपके सामने, ब्रिटिश संसद का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय कौन था? जी हाँ, ब्रिटिश संसद का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय कौन था आपको बताना है। चार ऑप्शन है। पहला है आपका Bankim Chandra Chatterjee, option number B है W C Banerjee, option C है आपका दादा भाई नौरोजी, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई भी नहीं। जी हाँ, राइट आंसर आपको बताना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दादा भाई नौरोजी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जी हाँ, ब्रिटिश संसद का सदस्य जो बने थे पहले वो थे भारतीय दादा भाई नौरोजी। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच की तरफ। क्वेश्चन नंबर पाँच है, मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की पहली गोली चलाई थी। जी हाँ, कहाँ पर चलाई थी आपको जगह बताना है। मंगल पांडे ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की पहली गोली कहाँ पर चलाई थी ये आपको बताना है। आपके चार ऑप्शन हैं। ऑप्शन नंबर ए है बैरकपुर में, ऑप्शन नंबर बी है मेरठ में, ऑप्शन नंबर सी है कानपुर में और ऑप्शन नंबर डी है झांसी में। जी हाँ, आपको राइट आंसर बताना है इसका। बहुत बार ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है सरकारी नौकरियों में, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए बैरकपुर में इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर छः की तरफ। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 किस पर आधारित था? जी हाँ, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 किस पर आधारित था बताना है। ऑप्शन नंबर ए है Simon commission, option number B है Lord Curzon commission, option number C है डिमिट्रो थीमिस और ऑप्शन नंबर डी है लॉर्ड क्लाइड की रिपोर्ट। जी हाँ, ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं, आपको राइट आंसर देना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा साइमन कमीशन पर आधारित था 1935 गवर्नमेंट ऑफ इंडियन एक्ट। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सात की तरफ। क्वेश्चन नंबर सात है, जहां कानून नहीं वहां स्वतंत्रता नहीं, यह किसने कहा था? जी हाँ, आपको बताना है जहां कानून नहीं वहां स्वतंत्रता नहीं, यह किसने कहा था? तो ऑप्शन है आपके, ऑप्शन नंबर ए है प्लेटो, ऑप्शन नंबर बी है मैकियावेली, ऑप्शन नंबर सी है John Locke, option number D है कार्ल मार्क्स। तो ये चार आपके पास हैं ऑप्शन, राइट आंसर आपको देना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों option number C John Locke इसके राइट आंसर हो जाएगा। देखिए दोस्तों, आपने दस में से कितने आंसर सही दिए कमेंट्स बॉक्स में लिख के जरूर जाना। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर आठ की तरफ। क्वेश्चन नंबर आठ है, भारत की संविधान सभा किसके कहने पर बनाई गई थी? जी हाँ, भारत की संविधान सभा किसके कहने पर बनाई गई थी, आपको इसका राइट आंसर देना है। ऑप्शन है आपका, ऑप्शन नंबर ए है Wavell plan, option number B है Cripps mission, option number C है auction offer, option number D है कैबिनेट मिशन। जी हाँ, चार ऑप्शन आपके सामने है। आई थिंक सो सभी को ये आंसर आता होगा इस प्रश्न का, क्योंकि बहुत ही अच्छा इंपॉर्टेंट प्रीवियस क्वेश्चन आया हुआ है। तो ये इसका जो राइट आंसर हो जाएगा option number D cabinet mission इसका राइट आंसर होगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की तरफ। क्वेश्चन नंबर नाइन है आपका, राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपात स्थिति की घोषणा किए जाने के बाद किस अवधि तक उसका अनुमोदन संसद की प्रत्येक सदन द्वारा हो जाना चाहिए? जी हाँ, आपको राइट आंसर देना है इस क्वेश्चन का। मैं फिर पढ़ देता हूँ, राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपात स्थिति की घोषणा किए जाने के बाद किस अवधि तक उसका अनुमोदन संसद के प्रत्येक सदन द्वारा हो जाना चाहिए। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, कई बार क्वेश्चन आ चुका है प्रीवियस एग्जाम में, तो इसका राइट आंसर बताएंगे। ऑप्शन है आपके एक माह के भीतर, ऑप्शन नंबर बी है दो माह के भीतर, ऑप्शन नंबर सी है चार माह के भीतर, ऑप्शन नंबर डी है छः माह के भीतर।
आपको राइट आंसर देना है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक माह के भीतर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर दस की तरफ। क्वेश्चन नंबर दस है आपके सामने, निम्न में से कौन सा राज्य सात बहनें का सदस्य है? सात बहनों वाला सदस्य किस राज्य को कहा जाता है, आपको बताना है। बहुत बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो इसके जो ऑप्शन है आपके, option number A Paschim Bengal, option number B Tripura, option number C Orissa, option number D Bihar. जी हाँ, चार ऑप्शन आपके सामने है, आपको बताना है कौन सा राज्य सात बहनें का सदस्य है। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी त्रिपुरा इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये सारे क्वेश्चन थे, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, आपको देख के ही पता चल गया होगा कि सारे किसी न किसी प्रीवियस ईयर में आए हुए हैं। तो अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो लाइक कर देना, अपना स्कोर बता के जाना और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जय हिंद।